हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों, Board Exam 2024 में यदि English की बात करें हम तो 8 फरवरी को Mp Board में English का पेपर है और इसके लिए अब आपको तैयारी कैसे करनी है, क्योंकि मान लीजिए 6 फरवरी को हिंदी का तो पेपर हो जाएगा, अभी आपके पास एक दो दिन और भी बचा है समय, मतलब हिंदी का तैयारी तो आप लोगों को बहुत बेहतर रूप से मैंने करा दिया। उम्मीद करता हूं आप लोग तैयारी कर भी लिए होंगे और जो भी है बच्चों आपको प्रोवाइड करते रहूंगा, लेकिन English का स्ट्रेटजी आप समझ लो, क्योंकि English की भी तैयारी कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर कैसे करें। अब मेन रूप से होता है कि किस सीक्वेंस से आप पढ़ रहे हो, है ना। मान लीजिए आप खूब पढ़ रहे हो English, लेकिन क्या-क्या चीज पढ़ना है, कैसे कैसे पढ़ना है, किस क्रम से पढ़ना है, टाइमली उसको कैसे हमको हर पॉइंट को देख के जाना है एग्जाम में, क्योंकि भाई साहब एग्जाम में हर एक पॉइंट, चाहे सेक्शन ए हो, चाहे सेक्शन बी हो, चाहे सेक्शन डी हो, किसी भी सेक्शन की बात करें हम, सभी सेक्शन में बच्चों सारा का सारा महत्वपूर्ण चीज होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात हमारा सेक्शन सी को लेकर चलता है बच्चों। सेक्शन सी में जो आपका 5 अंक जो आता है फिल इन द ब्लैंक्स रहता है, 2 या 3 ऑप्शंस रहते हैं और do as directed में 6 में से कोई 5 करना रहता है। तो ये जो सबसे पहले आपको पढ़ना है सेक्शन सी। अब सेक्शन सी में आपको जैसे मान लीजिए सम और एनी का प्रयोग है, ए एंड द का प्रयोग है, है ना, आउट टू का प्रयोग है, कुड शुड वुड इनका प्रयोग है। इसलिए बच्चों इसके पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने जैसे important questions 2024 का प्लेलिस्ट बना हुआ है, आज मैंने 2024 के लिए English का अलग से प्लेलिस्ट बना दिया हूं, 2 वीडियोज भी प्रोवाइड कर दिया हूं, do as directed और फिल इन द ब्लैंक्स का। और कोशिश यही करूंगा क्योंकि बच्चों आप लोगों को ये पूरा जवाबदारी हमारा है इसको तैयारी कराने का। आप लोग भी प्रैक्टिस करेंगे, ऐसा नहीं है क्योंकि जरूरी नहीं रहता कि जो हम आपको एग्जांपल देंगे वही पेपर में आ जाएगा, लेकिन सिमिलर आपको देखने को मिलेगा। जैसे ए एंड द का प्रयोग, सम एनी का प्रयोग, मच मेनी का प्रयोग, और आपका बच्चों सिंस फार का प्रयोग, है ना, और इज एम आर ट्रांसलेशन, ये सारा चीज ग्रामर पोर्शन हम आपको कराएंगे। ये आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। बस यदि चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और बच्चों जो हमारा लेटर है, एप्लीकेशन है, इंपॉर्टेंट जो लेटर एप्लीकेशन है, इस पर मैंने सेपरेट बहुत सारे वीडियोस प्रोवाइड किए हैं, आप लोग नहीं देखे होंगे, लेकिन यदि आप कहोगे तो जैसे कल ही मैं 4 एप्लीकेशन 4 लेटर प्रोवाइड कर दूंगा, फटाफट प्रोवाइड कर, 5-5 मिनट का काम रहता है। हाँ, लेटर एप्लीकेशन लिखने का तरीका होना चाहिए। कोई भी आपके पास लेटर आ जाए, कोई भी आप एप्लीकेशन आपके पास आ जाए, आप लिख सकते हो, क्योंकि बच्चों हर वर्ष तो थोड़ा बहुत चेंज रहता है। और फिर कहते हैं कि सर आपने जो बताया वो नहीं आया। भाई साहब letter application, poster, advertisement, paragraph, ये सब लिखने का तरीका बताया जाता है, बाकी बच्चा खुद अपने से करता है। जैसे पैराग्राफ, पैराग्राफ आपसे नहीं बन रहा है, किसी भी चीज के बारे में पैराग्राफ पूछ दिया गया तो थोड़ा बहुत यदि 2-4 लाइन उसका लिख लिए स्टार्टिंग के, तो बीच बीच में आप पैसेज का भी लिख सकते हो। आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। ऐसे बच्चों के लिए ये ट्रिक काम आता है जिससे कुछ नहीं बनता, जिससे कुछ भी नहीं, English में पास होने की लाले पड़ जाते हैं, उसकी मैं बात कर रहा हूं। बाकी जो टॉपर बच्चा होगा तो वैसे भी पूरा विधिवत अपने से पैराग्राफ, दो चार पैराग्राफ तैयार करके जाता है, लेकिन ऐसा होता है कि जो पैराग्राफ आप पढ़ के जाओ वही एग्जाम में नहीं आता है, तो फिर ऐसे में दिक्कत हो जाती है। इसलिए इनकी लिखने की तरीका आप समझो कि पैराग्राफ आपके एग्जाम में आ गया, आपसे नहीं बन रहा है, तो फिर आप क्या करोगे, पैराग्राफ आप दो चार लाइन भी उसके बारे में थोड़ा बहुत भी ट्रांसलेट कर लिए, क्योंकि हिंदी मीडियम बच्चों के लिए सबसे बड़ी परेशानी है हिंदी को English में ट्रांसलेट करके लिखना। बच्चों मैं भी हिंदी मीडियम से ही था, इसलिए, इसलिए मैं हिंदी मीडियम के ही बच्चों को पढ़ाता हूं। तो हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए सबसे बड़ा परेशानी है पैराग्राफ के लिए। हालाँकि साल भर से मैं पढ़ाते आया हूं कि थोड़ा-थोड़ा पढ़ते चलो, लेकिन फिर भी आपसे नहीं बन रहा, तो पैराग्राफ में दो चार लाइन यदि लिख लिए तो बीच-बीच में आप लोगों को पैसेज से लिख लेना है, कोई परेशानी नहीं है। नंबर आपको पूरे तो नहीं मिलेंगे, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि पूरे कट भी जाए, ठीक है। मैं उन बच्चों की बात कर रहा हूं जिससे नहीं बन रहा है, ठीक है। बाकी इंपॉर्टेंट पोस्टर की बात करो, एडवर्टाइजमेंट की बात करो, तो ये मेरे चैनल पे ऑलरेडी वीडियोज पड़े हैं, आप किसी भी पोस्टर को सर्च करेंगे, लास्ट में Shiv Coaching Classes डाल देंगे तो मिल जाएगा। बाकी दो चार पोस्टर, दो चार एडवर्टाइजमेंट मैं जल्दी आपको प्रोवाइड कर दूँगा। इसके पहले बच्चों, जब एग्जाम के 10 दिन पहले से मैं English का सेपरेट वीडियो आपको प्रोवाइड कर रहा था कि कौन-कौन से पोस्टर तैयार कर लो, कौन-कौन से एडवर्टाइजमेंट। ये पढ़ने का क्रम है। पहले आप सेक्शन सी तैयार करेंगे। सेक्शन सी में आपको ग्रामर पोर्शन और do as directed, आपके पास एक दिन का गैप रहेगा, वहां पे ये पढ़ने का टाइम नहीं रहेगा। उस दिन आपको वहां पे क्वेश्चन आंसर पढ़ के जाना है, केवल क्वेश्चन आंसर ज्यादा फोकस करना है, क्योंकि ये fill in the blanks grammar portion अभी आप तैयार कर लो खाली खाली समय में दो दो घंटे, क्योंकि आपका जो हिंदी है बच्चों मैंने बहुत ज्यादा रिवीजन करा दिया है, तो English में मैं सोचा क्यों ना आपको समझा दूँ कैसे तैयारी करना है, ठीक है। इसके बाद बच्चों आता है आपका सेक्शन डी। सेक्शन डी में एक बच्चे क्या करते हैं, question answer, question answer, question answer, question answer, लगातार क्वेश्चन आंसर बस तैयार करते रह जाते हैं और अंत में उनको थोड़ा सा एक दो नंबर जहाँ फ्री में मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता। कैसे, जैसे आपका दो पैसेज आता है, जो आपका एक पोएम से आ जाता है बच्चों, है ना, और एक ऐसे ही आता है, मतलब दो चैप्टर पोएम और जो आपका मान लीजिए जैसे कोई भी, अ, किसी भी टॉपिक पर कहानी है उस चैप्टर से आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं चैप्टर नेम और ऑथर नेम पूछ देता है कि ये जो पोएम है, ये जो पैसेज है, पोएम का पैसेज है, ये कहाँ से दिया है, किस चैप्टर से लिया गया है, या कि आपके पास पूछ देगा कि ऑथर नेम क्या है। तो ऐसे में आप लोग वहाँ पे गलत कर बैठते हो और आपसे नहीं बनता। देखो जो हिंदी होता है, हिंदी में क्या होता है कि आपके ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है, लेकिन यहाँ पर पैसेज के थ्रू पूछा जाता है ऑथर नेम और चैप्टर नेम, इसलिए ऑथर नेम और चैप्टर नेम आप लोग अच्छे तरीके से तैयार कर लें। अब यहाँ पर जब बात आती है कि सर पैसेज, पैसेज तो हमसे कुछ भी नहीं बनता, कैसे करें, आप लोगों को मैं गारंटेड कहता हूँ कि जैसे मान लीजिए पैसेज आपका पाँच प्रश्न है मान लीजिए पैसेज में, तो पाँच में से, पाँच में से आप तीन पैसेज गारंटी कर लोगे। हाँ, उनकी मैं बात कर रहा हूँ जिससे English पढ़ते भी नहीं आती है। इसका तरीका, इसका तरीका मेरे चैनल पे ऑलरेडी पड़े हुए कि पैसेज सॉल्व कैसे करें।
पैसेज सॉल्व कैसे करें, और यदि आप चाहोगे तो इस पर भी मैं वीडियोस प्रोवाइड कर दूंगा। पहला क्रम ही बता रहा हूं, पहले आपको अभी grammar portion, do as directed, application letter, poster, advertisement, ये सब तैयार कर लेना बच्चों। आप कहोगे तो कल ही इस पर मैं वीडियोस दे दूंगा। Do as directed, fill in the blank से तो आ ही रहे हैं, इसके पहले भी अपलोड हुआ था, अलग से प्लेलिस्ट बना दिया हूं, लेटर एप्लीकेशन भी प्रोवाइड किया हूं, लेकिन आप कहोगे तो चार लेटर चार एप्लीकेशन बता दूंगा, उसमें से आपसे यदि आएगा तो ठीक है, नहीं लिखने का तरीका आपको क्लियर हो जाएगा, आप फिर भटकोगे नहीं। इंपॉर्टेंट दो चार पोस्टर, दो चार एडवर्टाइजमेंट बता दूंगा, जिससे आपको परेशानी नहीं होगी। सेक्शन डी में सबसे पहले आपको तैयार करना है चैप्टर नेम, चैप्टर और ऑथर नेम्स। ये जो आपका पैसेज होता है बच्चों, पैसेज प्रैक्टिस। कुछ लोग कहते हैं सर पैसेज कहां से आता है, एक आज बच्चा ने सिंपल पेपर भेजा था, केसो सिंपल पेपर, बोला सर इसमें कितने आ जाएंगे। तो English बच्चों किसी भी गाइड से दिया आप कहोगे तो क्वेश्चन आंसर फंसते हैं, बाकी पैसेज कभी नहीं फंसता। आप पिछले, अ, कई साल का परीक्षा बोर्ड ले लो, उसमें जब भी, अ, पैसेज आप देखोगे तो हमेशा एक ही साल रहता है कि 2023 का है, 2022 का, कभी ऐसा नहीं तक 22 में आया था, 18 में आया था, 19, हर साल चेंज दे, दे कर देता है। हाँ, उसकी तरीका होनी चाहिए कि कैसे आपको सॉल्व करना है, तो ये मुझ पर छोड़ दीजिए, पैसेज कैसे सॉल्व करें उस पर मैं सेपरेट वीडियो बना दूंगा। अब बात आती है कि सर क्वेश्चन आंसर कहां से पाए, क्वेश्चन आंसर कैसे तैयार करें। तो बच्चों आपके पास English में एक से दो दिन का समय है, अभी मान लीजिए hindi के पहले कुछ समय है और दो रात आपका English में रहेगा, तो उसमें थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ेगा। अब हम तो ये कहते हैं, हम अपना तरीका बताते हैं कि क्वेश्चन आंसर आपको तैयार करने का तरीका ये है कि मान लीजिए आपके पास, अ, पांच चैप्टर हैं, ठीक है, पांच चैप्टर में तीन चैप्टर आप तैयार कर लो, दो चैप्टर छोड़ दो, ठीक है, पांच चैप्टर में तीन चैप्टर आप तैयार कर लो, और वो भी कैसे क्वेश्चन तैयार करो, छोटे-छोटे क्वेश्चन तैयार करो। छोटे-छोटे क्वेश्चन तैयार करोगे, यदि मान लीजिए कोई बड़ा क्वेश्चन आ गया तो उसी का मिला करके लिख देना। ऐसे प्रश्न तैयार करना है आपको जो एग्जाम में बन जाए। ऐसा भी नहीं है कि आप उसको पढ़ते रह जाओ, रटते रह जाओ, आपसे बने भी नहीं। इसलिए मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं, आपसे निवेदन करता हूं कि ऐसे ही प्रश्न तैयार करना जो आपसे एग्जाम में बने। ऐसे क्वेश्चन को पढ़ना है, और यदि English का क्वेश्चन आंसर ना भी बने तो फिर भाई साहब उन प्रश्नों को मत फोकस करना, बल्कि उससे ज्यादा है ग्रामर पोर्शन पढ़ो, पोस्टर वगैरह पढ़ो, जिसमें आपको पासिंग नंबर अच्छे तरीके से मिल जाएगा। बाकी जो अच्छे तरीके से English पढ़ रहा है, English में 95 लाना, 90 लाना बच्चों आसान नहीं है। जो पूरा बेसिक से पढ़ते आया है वही करेगा। हालांकि हमारा जो ट्वेल्थ का था उसमें हमारा 88 नंबर थे बच्चों, मैं अपना भी बताता हूं, नहीं तो कुछ कह देंगे सर, लेकिन हाँ मैं क्वेश्चन आंसर पूरा याद किया था उस जमाने में। क्वेश्चन आंसर हर चैप्टर से पांच छह तैयार कर लेता था, जो ऐसा लगता था इंपॉर्टेंट है। कुछ क्वेश्चन जो याद नहीं होते थे उनको नहीं पढ़ता था। क्यों? क्योंकि हो सकता था तीन, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन आ गया चार में कोई तीन करो, हो सकता है तीन में से दो ही तो बन ही जाए, एक आध क्वेश्चन छूट, जैसे मान लीजिए चार क्वेश्चन दिया, बोला इसमें से तीन करना है, तो चलो एक नहीं बन रहा तो छोड़ दो, तो कम से कम तीन बना, और तीन में से एक भी नहीं बना तो दो तो बना ना, अब दो बन गया। तो ऐसे होता बच्चों कि यदि मान लीजिए आप चैप्टर में दस क्वेश्चन दे रखा है, दस में से यदि आपने आठ तैयार कर लिया तो आठ में से ऐसा नहीं है कि जो बड़े बड़े क्वेश्चन छोड़ दिए, नहीं बन रहा तो नहीं बन रहा है। अब वक्त तो है नहीं उस पर फोकस करने का। हाँ, क्वेश्चन आप लोगों को जब एग्जाम में पेपर में जाना बच्चों, तो एक चीज हमेशा याद रखना कि कोई भी प्रश्न छोड़ना नहीं है, चाहे किसी भी तरीके से क्या ट्रिक लगाना है, कैसा करना है, आपको कुछ ना कुछ लिख के आना है। क्वेश्चन आपको अटेंड करके आना है और पेन दो ही प्रकार का प्रयोग करना है, वो भी जेल पेन बिल्कुल प्रयोग नहीं करना। बहुत सारे बच्चे कई वीडियोज में बोले कि सर आप कौन सा प्रयोग करते हैं, हम तो जेल पेन प्रयोग करते हैं, लेकिन आपको समझाने के लिए ताकि जो गाढ़ा पेन हमें दिखाई दे, ताकि आपको वीडियो अच्छा लगे या वीडियो में आप स्पष्ट रूप से देख पाओ। लेकिन डॉट पेन का ही प्रयोग करना, जेल पेन का प्रयोग नहीं करना। ओके बच्चों, आप लोगों की डिमांड के आधार पर अभी हिंदी के इतने सेपरेट वीडियोस प्रोवाइड किया है और आगामी समय में ऐसे वीडियोज और लाऊंगा। आप निश्चिंत होकर तैयारी करते चले, बस प्यार और सपोर्ट बनाए रहे। चैनल पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे तरीके से पढ़े ही, लेकिन निजी तरीके से भी पढ़ते चले, जितना हो सके जितना कोशिश करें अधिकतम पढ़े। बिल्कुल डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है बच्चों, एक दिन जीवन में जीने के लिए काफी होता है, उसी तरीके से एग्जाम के पहले एक दिन भी काफी है। आप फोड़ के आओगे, लेकिन थोड़ा सा मेहनत कर लो बस। ओके, बाकी निराश नहीं होना किसी भी कदर, कैसे भी आप लोग बिल्कुल नाखुश मत होना, अंदर से हौसला जो है उसे बनाए रखना, और जो अंदर डर है उसे डर के रूप में मत देखो। हाँ, इतना समझो कि जिस प्रकार से क्वार्टरली या हाफ ईयरली में हमने दिया है, इसी प्रकार से Board Exam देंगे, आसानी से पास हो जाएंगे। यदि आप डर बिठा के रखोगे तो English में कुछ भी याद नहीं होगा और आपसे नहीं बनेगा, इसलिए अंदर का डर बिल्कुल भगा देना और तैयारी करते रहना। जय हिंद, वंदे मातरम।